ओके, हम लोग chest x ray पढ़ रहे हैं जिसका ये क्लास नंबर फिफ्थ है। जो लोग इसके पहले के क्लास नहीं देखे हैं वो पहले इसके पहले देखें, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। फिर उसके बाद से आप क्लास नंबर फाइव देखेंगे। ठीक है, आज हम लोग देखेंगे मीडियास्टिनम के बारे में। मीडियास्टिनम, सॉरी हेडिंग डालिए मीडियास्टिनम, ठीक है, यानी कि Mediastinal shadow. X ray पढ़ रहे हैं ना हम लोग, तो मीडियास्टिनम का शैडो कैसा दिखता है वो हम लोगों ने नॉर्मल तो पढ़ चुका है, आप जाके देखिएगा किसी वीडियो में नॉर्मल है, शायद सेकंड और थर्ड में मीडियास्टिनम का नॉर्मल शैडो कैसा बनता है x ray में, वो हम लोगों ने देख लिया था। अब यहाँ कुछ एबनॉर्मलिटीज हम लोग देखने जा रहे हैं। जैसे कि आपको पता है कि मीडियास्टिनम में हार्ट रखा हुआ है, ठीक है। आपको ये भी पता है कि अगर मान लीजिए अगर हम एक छोटा सा फोटो बनाएं तो आपको ये भी पता है कि इसके पीछे से ईसोफेगस निकल रही है, स्टमक है, ये सारी चीजें आपको पता है। फिर उसके पीछे वर्टिब्रल कॉलम होगा, ठीक है। सबसे आगे ट्रैकिया होगा जो कि यहाँ आगे आके डिवाइड हो जाएगा। फिर ये ड्राइंग करना कि ये कौन सी ड्राइंग है, ठीक है। तो ये ड्राइंग किसकी है, ये हार्ट की ड्राइंग हमने बनाई है जो कि सिर्फ मेडिकल स्टूडेंट समझ सकते हैं। अच्छा ठीक है। अच्छा देखिए, कभी-कभी आपको ये बात पता होगा कि थाइमस ग्लैंड बचपन में जब हम लोग जब, जब बच्चे छोटे बच्चे जन्म लेते हैं तो बचपन में क्या होता है कि थाइमस ग्लैंड बड़ी होती है। जैसे मान लीजिए ये हार्ट है, ठीक है, ये हार्ट है तो थाइमस ग्लैंड होती हैं और उसके साथ साथ कई छोटे छोटे प्लूरीपेटेंट सेल होते हैं। ये कौन सा ग्लैंड है? Thymus gland. अभी मैं अलग से दिखा दूंगा मैं। ये है थाइमस। आपको पता होगा कि छोटे बच्चों में थाइमस ग्लैंड होती है, ये बात पता होना चाहिए। हम लोगों में भी होती है, लेकिन उम्र के साथ धीरे धीरे क्या होता है, छोटा होता चला जाता है। एंटीरियर मीडियास्टिनम हार्ट से आगे की तरफ से मैं बना रहा हूं, ये क्या है? ये एंटीरियर मीडियास्टिनम है, यानी आगे सामने से हम देख रहे हैं बंदे को। अगर हम फोटो बनाएं, फोटो बनाना ही तो कठिन है मेरे लिए। ये मान लीजिए सामने से ये बंदा है, ये नेक रीजन है, इधर नाक है इसकी, है ना, ऐसे मान लीजिए। तो यहाँ पे क्या होगा, मीडियास्टिनम। तो ये मैंने बनाया थाइमस ग्लैंड, और इसमें जो छोटे-छोटे जो हैं और भी सेल्स पाए जाते हैं उनको बोला जाता है प्लूरीपेटेंट सेल। यहाँ देखिए मैं लिख रहा हूँ सेल, ठीक है। यानी ये आगे वाला पार्ट है, कौन सा पार्ट है ये? ये आगे वाला पार्ट है। इस आगे वाले पार्ट को बोला जाता है एंटीरियर मीडियास्टिनम, जो हार्ट से आगे हो। आप लोग अगर thoracic cavity anatomy BD Chaurasia में पढ़े होंगे तो ये सब चीजें आपके लिए आसान होगी। बाकी फिर आप पता नहीं फर्स्ट ईयर में आप कब रहे होंगे। एंटीरियर मीडियास्टिनम, और पीछे वाला क्या होता है बताइए? पीछे वाला वर्टिब्रल कॉलम होगा, है ना, इसी से स्टमक पास हुई होगी, है ना, इसोफेगस पास हुई होगी। तो ये वाला एरियाज को क्या बोला जाता है बताइए? पोस्टीरियर मीडियास्टिनम। ये कौन सा एरिया है? पोस्टीरियर मीडियास्टिनम। और बीच का जो एरिया है इसको क्या बोला जाता है? मिडिल मीडियास्टिनम। बहुत सिंपल सी चीज बता रहे हैं, अगर आप मेडिकल के बच्चे हैं, हैं तो हैं ही हैं, आपको ये बात समझ में आ गई होगी कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। मेरा यहाँ टोटली फोकस है यहाँ पे बताने का थाइमस ग्लैंड पे, ठीक है। जैसे ये फोटो देखिए, ये फोटो में जो आगे वाला पार्ट है ये क्या है? एंटीरियर मीडियास्टिनम। जो पीछे वाला पार्ट है वो है पोस्टीरियर मीडियास्टिनम, और बीच वाला पार्ट क्या है? मिडिल मीडियास्टिनम, यानी ये पूरा का पूरा मिडिल मीडियास्टिनम है। अच्छा ठीक है, फिर, फिर आप देखिए इसमें कि देखिए हार्ट के सामने न्यूली, न्यू बॉर्न बेबी का एक फोटो दिखाया गया है। जो ये पार्ट दिखाया गया है ये थाइमस है, और हम लोग जब बड़े हो गए तो थाइमस बिल्कुल पॉइंट के बराबर हो गया। एक एडल्ट का फोटो है, एक न्यू बॉर्न बेबी का फोटो है। तो थाइमस ग्लैंड यहाँ क्या है? बड़ी है, किसमें? न्यू बॉर्न बेबी में, ठीक है। मान लीजिए थाइमस ग्लैंड में ट्यूमर हो गया, सपोज डेट करिए, पहला चीज तो छोटे बच्चों का अगर x ray खींचेंगे तो उसमें थाइमस ग्लैंड दिखेगी, क्योंकि थाइमस एक ग्लैंड है और वो दिखेगी व्हाइट कलर की, यानी कि रेडियो ओपेक। अभी मैं उसका फोटो दिखा दूंगा। लेकिन मान लीजिए बड़े लोगों में इसमें ट्यूमर हो गया, छोटे होने की जगह ये बड़ा होता जाएगा, बड़ा होता जाएगा तो कैसा दिखेगा बताइए? थाइमस ग्लैंड में अगर ट्यूमर हो गया, फर्स्ट नंबर डाल के आगे बढ़ाइएगा जो भी नंबर हो। अगर मान लीजिए किसी बंदे को थायोमा हो गया, थाइमोमा ऐसे लिखिएगा स्पेलिंग देख के, टी एच वाई, थाइमोमा यानी थाइमस ग्लैंड में ट्यूमर, थाइमस ग्लैंड का क्या हो गया? ट्यूमर हो गया। तो कैसा दिखेगा ये? रेडियो ओपेक दिखेगा, यानी कि व्हाइट दिखेगा, है ना। कैसे दिखेगा व्हाइट? चला आइए देखते हैं, बनाते हैं। अब हम ध्यान दीजिएगा मीडियास्टिनम पे बात कर रहे हैं तो अभी हम मान के चलिए लंग्स वाला शैडो पे हम ज्यादा ध्यान नहीं देंगे। ए है हार्ट, ये हार्ट है मान लीजिए, तो इस जगह पे आपको दिखेगा थाइमस ग्लैंड, तो आपको यहाँ पे व्हाइट दिखेगा। क्या दिखेगा? व्हाइट दिखेगा। आपको लगेगा कि ये व्हाइट क्या है, तो उसके हिसाब से साइन एंड सिम्टम होगा, ठीक है।
कभी कभी पोस्टीरियर मीडियास्टिनम का, अभी इस पे मैं कभी जिक्र करूंगा। अभी ये देखिए पहले फोटो इसका कहाँ तक हो गया था, ये देखिए, ये दोनों साइड में किसी भी साइड दिख सकता है। देखिए इसमें इधर दिख रहा है, ठीक है, व्यू का है। देखिए आपको लगेगा कि ये क्या है, तो हो सकता है कि ये थाइमस ग्लैंड हो। आप कहोगे आप कैसे समझोगे इतनी बात को, अभी तो आप बोले थे कि अगर आ, आर्च ऑफ एओर्टा में स्वेलिंग होता, इतना नहीं होता है। आर्च ऑफ एओर्टा में स्वेलिंग होगा तो इतना नहीं होगा और उसका साइन एंड सिम्टम होगा। मान लीजिए आर्च ऑफ एओर्टा में स्वेलिंग है, बल्जिंग होगी, तो यहाँ ना कहीं ना कहीं कोआर्क्टेशन ऑफ एओर्टा होगा। बात को समझिएगा मेरा क्या कहने का मतलब है, बिल्कुल स्लो चल रहा हूँ, बेसिक से बहुत स्लो चल रहा हूँ। आपको कंफ्यूजन होगा भैया आर्च ऑफ एओर्टा में स्वेलिंग होनी चाहिए ना, अगर मान लीजिए यहाँ पे दिख रहा है तो, तो भाई साहब अगर आर्च ऑफ एओर्टा में स्वेलिंग होगी यानी कहीं ना कहीं यहाँ कोआर्क्टेशन ऑफ एओर्टा होगा, तो हाथों में जाने वाला ब्लड ज्यादा होगा और नीचे जो उतर के आ रही है पैरों में ब्लड जा रहा है ये कम होगा, यानी कि उस बंदे का हाथ पैर में पैर जो है पतला दुबला पतला होगा और हाथ जो होगी वो कैसा होगा, मोटा होगा, यानी आधी बॉडी पूरी मोटी होगी, हेल्दी होगी, आधी बॉडी वीक होगी। अगर आपको कोआर्क्टेशन ऑफ एओर्टा, तो हम बार बार ये बोल रहे हैं कि साइन एंड सिम्टम बताएगा आपको कि ये क्या है। थायोमा होगा तो थाइमस ग्लैंड में ट्यूमर का सिम्टम बताएगा, कैंसर का सिम्टम बताएगा वो। आर्च ऑफ एओर्टा होगा तो अपना अलग सिम्टम बताएगा। तो इस चीज का आप ध्यान दीजिएगा हमेशा से। कभी कंफ्यूजन हो तो आप साइन एंड सिम्टम पूछिए। तो आप देखिए इस जगह पे क्या है, आपको डाउट हो जाएगा कि भाई यहाँ पे थाइमस ग्लैंड ही रहती है, हमको लग रहा है थाइमस ग्लैंड में आपको ट्यूमर हो गया है। स्पाइनल कॉर्ड में अगर ट्यूमर होगा, पीछे कभी-कभी स्पाइनल कॉर्ड में ट्यूमर होगा, कोई भी है, तो वहां की बीमारी का अंदाजा लगाइए। स्पाइनल कॉर्ड में होगा तो पीछे पेन बताएगा, वो भी x ray में दिख जाएगा और वो साइड में ही दिखेगा, ऐसा दिखेगा। तो साइन एंड सिम्टम के बेसिस पे ही आप डायग्नोसिस बना सकते हो। इसे और फोटो देखिए, देखिए इस बंदे का यहाँ डेवलप होके आ गया है, नीचे दिल लिखा गया है तो पकड़ में आ जाता है, लेकिन आपको डाउट होगा कि कहीं, ध्यान दीजिएगा, आपको डाउट होगा कि कहीं भाई साहब ये राइट एट्रियम, राइट एट्रियम में नहीं, sorry left atrium, left atrium में डायलेटेशन तो नहीं ना है? नहीं साहब ऐसा नहीं दिखता है। लेफ्ट एट्रियम में डायलेटेशन होता है तो मैं आगे पढ़ाऊंगा, इसी में पढ़ाऊंगा, वो कार्डियक बॉर्डर स्ट्रेट दिखता है। मैं ये जिक्र पहले भी कर चुका हूं वीडियो में, ऐसा नहीं दिखेगा। ऐसा दिखने का मतलब कोई ना कोई ट्यूमर डेवलप हो रहा है, है ना, ते भी थायोमा हो सकता है।
ध्यान दीजिएगा, अगर हार्ट रीजन में, मैं थोड़ा सा हिंट दे दे रहा हूं आपको, अगर हार्ट की कोई भी बीमारी होगी, अगर x ray में एबनॉर्मलिटीज होंगी, क्योंकि x ray में लंग्स की बीमारी होगी तो खांसी आ रहा था, हार्ट की बीमारी होगी तब भी खांसी हो सकता ना आए, लेकिन सांस तो फूलेगा, वीकनेस होगी, इन सब के सिम्टम बताएगा। दूसरी चीज, अगर आपको डाउट हो रहा है कि हार्ट से x ray से आप नहीं पढ़ पा रहे हैं, तो आपके लिए पता है हार्ट के सिम्टम के लिए आपका कंफर्मेटरी टेस्ट ecg भी कराया जाता है। आपने देखा कि लेफ्ट वेंट्रिकल डायलिटेशन है, तो आपके ecg में भी लेफ्ट वेंट्रिकल डायलिटेशन दिखेगा। वो हम पढ़ाएंगे ecg जब आपको, तो वहां आप ecg देख के जान जाओगे कि इसको लेफ्ट वेंट्रिकल डायलिटेशन है भाई साहब। Right ventricle, right atrium dilatation है, ecg बताएगा। x ray तो बता ही रहा है, ecg भी बताएगा, लेकिन अगर लंग्स में कोई बीमारी होगी तो ecg नहीं बताएगा। तो वही बात है कि आपको हमेशा साइन एंड सिम्टम के बेसिस पे, तो इस जगह पे आपको ये ट्यूमर दिख रहा है, अगर ये ट्यूमर बाहर से नहीं दिख रहा है तो आप समझ सकते हो कि क्या है ये, कहीं थायोमा तो नहीं ना हो गया है, ठीक है। इस बात को समझने की कोशिश करिएगा। तो थाइमस ग्लैंड एंटीरियर Mediastinum में होता है, छोटे बच्चों में प्रोमिनेंट होता है, ठीक है, this is the normal. तो अगर आप छोटे बच्चों का x ray खींचोगे, अब थोड़ा सा हम आगे बढ़ते हैं, छोटे बच्चों का अब अगर आप x ray खींचोगे, ये देखिए छोटे बच्चे का, ये देखिए छोटे बच्चे का x ray खींचोगे तो आपको ऐसा दिखेगा। इस पे छोड़ दीजिए, इस पे फोकस करिए, ऐसा दिखेगा। ध्यान दीजिए, छोटे बच्चों का अगर आप x ray खींचोगे तो कैसा दिखेगा बताइए। एक छोटा बच्चा है, है ना, ये तो दिखेगी दिखेगी, एक चोंच जैसा दिखेगा, ऐसा लगता है किसी बत्तख का चोंच है, शेल की तरह से, ऐसे शेल कॉन्फ़िगरेशन इसको बोला जाता है। शेल समझते हो? सेल, सेल देखे हो तुम लोग? घोघा शायद, घोघे को सेल बोला जाता है ना, ऐसे बाहर की तरफ निकला होगा, इसको बोला जाता है कोना सा, जो राइट साइड में कोना सा निकला रहेगा, इसको बोला जाता है सेल कॉन्फ़िगरेशन। ये नॉर्मल है, ध्यान दीजिएगा, ये नॉर्मल नहीं है, सेल कॉन्फ़िगरेशन, क्योंकि बच्चों में थाइमस ग्लैंड बड़ी होती है। छोटे बच्चों का x ray कराया, खांसी आ रही थी बहुत प्रोमिनेंट, आपने सोचा कहीं टीबी वगैरह तो नहीं ना हो गया है, आपने x ray खींचा तो आपको दिख गया सेल कॉन्फ़िगरेशन, ये आपको ऐसा x ray दिख गया, आपको ऐसा x ray दिख गया, बस आप डर जाओगे, आपके पास अगर नॉलेज नहीं रहेगा तो। आपको ये क्या है, आप कहोगे ये क्या है, अरे भैया ट्यूमर हो रहा है, जाओ ऑपरेशन करवा दो। ये दोनों साइड दिख सकता है भाई साहब, बोथ साइड प्लस माइनस, ठीक है। आप ध्यान दोगे, कहोगे कि तो इसको कार्डियोमेगाली हो गई है, हार्ट की साइज बड़ी हुई है। दोस्तों ये बच्चा है, ध्यान दीजिएगा, ये छोटा बच्चा है, और छोटा बच्चे में हम लोग कौन सा व्यू लेते हैं, एपी व्यू लेंगे, पीठ के बल लिटा के लेंगे ना, बच्चा तो खड़ा होगा नहीं। और एपी व्यू में हमने फर्स्ट क्लास में ही पढ़ाया था कि कार्डियक बॉर्डर क्या दिखेगी, कार्डियक साइज क्या दिखेगी, लार्ज दिखेगी। तो आप ये देख के घबरा मत जाइएगा कि अरे भाई इतना बड़ा हार्ट हो गया बच्चे का, भाई वो एपी व्यू है तो बड़ा तो आएगा ही। तो सेल कॉन्फ़िगरेशन मैक्सिमम टाइम बच्चों में सेल कॉन्फ़िगरेशन दिखता है, तो आपको ये देख के डरना नहीं है कि ये है क्या। सेल कॉन्फ़िगरेशन देखने को मिल रहा है, ये आपका क्या है, ये थाइमस ग्लैंड है जो कि बच्चों में प्रोमिनेंट है। अगर हम लोगों के एज में ऐसा दिख रहा है तो आप डरिए कि ये क्या है, जानने की कोशिश करिए। लेकिन छोटे बच्चों में आप टीबी का, खांसी का, आप उफिंग कफ से बच्चा परेशान था, पर्ट्यूसिस, आपने एक्सरे कराने की कोशिश किया और बच्चे में एक दिख गया, तो ऐसा नहीं है कि आप डर जाइए। देखिए इसमें भी दिख रहा है, है ना, इस फोटो में भी दिख रहा है। कभी-कभी, कभी-कभी जो है, कभी-कभी मैंने बोला ना कि उल्टा भी दिखता है। देखिए इसमें इधर दिख रहा है, इसमें इधर दिख रहा है, बोथ साइड प्लस माइनस लिख लीजिएगा, इसमें इधर दिख रहा है। और आप ये बिल्कुल डरिएगा नहीं कि कार्डियक शैडो इतनी बड़ी क्यों दिख रही है, एपी व्यू है, बड़ी दिखेगी, बच्चा है, ठीक है। कैसे जानेंगे साहब ये बच्चा है? प्रियंका बताओ कैसे जानेंगे ये बच्चे का एक्सरे है, कौन है यहाँ पे? कभी-कभी क्या होता है कि हाइटस हर्निया हो जाता है, आप लोग इसका नाम सुने होंगे, हाइटस हर्निया सर्जरी में पढ़े होंगे पिछले साल आप। हाइटस हर्निया हो जाता है, हर्निया मतलब जो स्टमक का कंटेंट है थोड़ा सा ऊपर आ जाता है। जैसे मान लीजिए इसोफेगस है और स्टमक है, तो स्टमक के थोड़ा सा कंटेंट ऊपर आ जाता है और ये स्वेलिंग हो जाती है, इसको हाइटस हर्निया, यहाँ फोटो में आप देख सकते हो, हाइटस हर्निया हो जाता है, डायफ्राम को प्रेस कर देता है। तो हाइटस हर्निया अगर किसी को होगा तो भी एक्सरे में दिख जाएगा। तो आपको जो है यहाँ पे क्या है, इस जगह पे मीडियास्टिनम है, यानी कि कार्डियक शैडो दिखेगी। तो आपको यहाँ पे क्या दिखेगी, ब्लैक दिखेगा, एक काला सा आपको दिखेगा, क्योंकि हाइटस हर्निया है बंदे को। ये देखिए, ये आपका तो मान लीजिए कि इसका और भी एबनॉर्मलिटीज हैं, इसमें उतनी प्रोमिनेंट नहीं दिख रही है।
इसमें एक्लेजिया क्या गया, हाइटस हर्निया का आप लोग फोटो देख लीजिएगा। जैसे कहने का मतलब मैं इसी में ड्रॉ कर दे रहा हूँ। मान लीजिए अगर किसी को हाइटस हर्निया तो इस जगह पे ब्लैक दिखेगा। अब आप कहोगे कैसे जानेंगे कि ये हार्ट की दिक्कत है कि, तो हाइटस हर्निया होगा तो हाइटस हर्निया जीआईटी के सिम्टम देगा। डॉक्टर साहब खाना अटक रहा है, डॉक्टर साहब सीने में जलन महसूस हो रही है, ऐसा लग रहा है बॉल सेंसेशन है, कैनाबिस इंडिका वाला बताएगा, सॉरी एविज नाइग्रा वाला बताएगा सिम्टम। तो ये जो है यहाँ पे अगर रुकेगा, यहाँ पे खाना आके रुकेगा या फिर वहां पे गैस बहुत ज्यादा, ऐसा चीज उस, उसका साइन एंड सिम्टम बताएगा। कभी कभी खाना आके यहाँ अटक भी जाता है तो इसोफेगस डायलेट हो जाता है, तब भी यहाँ पे क्या दिखेगा, थोड़ा सा डायलेटेशन दिखेगा, ठीक है। तो अगर आपको हाइटस हर्निया है किसी पेशेंट को तो वो चीज आपको दिखेगी, है ना, वो चीज प्रोमिनेंट रूप से दिखेगी। हो सकता है इस आपको मीडियास्टिनम में यानी कार्डियक शैडो में ब्लैक दिखेगा। आप ये फोटो बना लीजिएगा और वहां ब्लैक, क्योंकि हो सकता है उस जगह पे एयर आके ट्रैप हो जाए। देखिए जरा, मान लीजिए यही फोटो में हम अगर आगे बढ़ा दें तो इस जगह पे हाइटस हर्निया हो, यानी कि ये था ऐसे स्वेल कर गई और ये, तो इसमें क्या भरा हुआ है, जब खाना खाओगे आप तो खाना चली जाएगी, अटकेगा, दिक्कत होगी। फिर आपने x ray कराया, जब x ray कराया तो खाना खा के तो गया होगा या नहीं गया होगा, ठीक है, अब इसमें खाना थोड़ी ना रखा है, खाना आ गया स्टमक में, लेकिन इसमें क्या भरा हुआ है, एयर भरा हुआ है। तो हो सकता है इस जगह पे क्या हल्का ब्लैकिश देखने को मिल जाए, क्योंकि एयर है। ब्लैक सीन इन इसमें किसी को समझ में नहीं आया ये हाइटस हर्निया आया सबको, सबको सब सबको आ गया ना, क्योंकि क्या है, एयर है, उस हाइटस हर्निया में क्या है, एयर भरा हुआ है, इसलिए हो सकता है कार्डियक शैडो में हल्का सा व्हाइट दिखे, है ना। इतनी बात समझ में आ गई। कल हम लोग कुछ चीजें और पढ़ेंगे, कौन सा कार्डियक बॉर्डर दिख रहा है तो क्या समझेंगे हम लोग, कार्डियक बॉर्डर वाकई में कितना दिखना चाहिए। फिर उसके बाद से हम लोग बढ़ जाएंगे सीवीएस की बीमारियों में, लेके मिट्रल स्टेनोसिस हो गया, एओर्टिक स्टेनोसिस हो गया, इन सब बीमारियों का जो है हम लोग जिक्र करेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद से जब ये मीडियास्टिनम पूरा खत्म हो जाएगा तो कल के बाद से फिर क्लास लेट होगी। जब मीडियास्टिनम खत्म हो जाएगा तो फिर हम लोग वापस से क्या आ जाएंगे, चेस्ट x ray पे आ जाएंगे और टीबी, निमोनिया, ये सब ब्रोंकाइटिस, सीओपीडी के कैसा x ray बनता है वो सब दिखेंगे, ठीक है। तो अगली क्लास जो होगी इसी मीडियास्टिनम का कंटिन्यूएशन होगा। Okay guys, tata, bye bye.